Waiting list for all exam, ये भी एक मुद्दा है। मैंने बोला कि ये मुद्दा 18 के रिजल्ट का नहीं है, ये मुद्दा है प्रोसेस को ओवरहॉल करने का। वेटिंग लिस्ट नहीं बनती है, एग्जाम डिले होते हैं, डुप्लीकेट वैकेंसीज, लोगों ने इस जॉब में भी नौकरी ले ली, लोगों ने अगली जॉब में भी नौकरी ले ली। अब दो सीटें लेके वो जाएगा, एक में एक सीट बर्बाद हो गई, वेटिंग लिस्ट है नहीं। अब वेटिंग लिस्ट नहीं है तो बच्चा क्या करेगा? अगर उसकी उम्र खत्म हो गई तो उसका जो एक फंडामेंटल राइट है नौकरी का कि उसके साल में वैकेंसी आई, उसका फायदा वो नहीं उठा सकता, वो अगले साल में वैकेंसी जाएगी। इससे गवर्नमेंट की एफिशिएंसी पे क्या फर्क पड़ता है कि भाई किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ने अगर वैकेंसी दी तो उसको जरूरत थी उस टाइम पे, 3 साल बाद एक तो फाइनल रिजल्ट आया और उसमें भी कुछ लोगों ने ज्वाइन नहीं किया, तो वो लोग वहां पहुंच पाए क्या? नहीं पहुंच पाए। सो ये पूरे गवर्नमेंट सिस्टम में इनएफिशिएंसी क्रिएट करता है। तो we are helping the government actually, right, by raising these issues कि वेटिंग लिस्ट होगा तो इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा ये होगा कि जैसे ही कोई ज्वाइन नहीं करेगा, कम से कम वेटिंग लिस्ट से लोग वहां पहुंच जाएंगे। और ये बिल्कुल नेचुरल सेंस है यार, ये नेचुरल कॉमन सेंस है, लेकिन तुम बात नहीं करोगे तो तुम्हारा कॉमन सेंस बेटर है। Nobody cares for you.